गुड मॉर्निंग, नमस्कार, की हालचाल। उम्मीद करता हूँ आप सभी अच्छे होंगे। मैं आपका अपना दोस्त भूपेंद्र सिंह स्वागत करता हूँ एक और नए फ्रेश और कमाल ब्लॉग में पहाड़ों से। तो दिन की शुरुआत तो हो चुकी है पहाड़ों में और सुबह भी काफ़ी अच्छी, काफ़ी बढ़िया सुहावना मौसम हो रहा है, क्योंकि कल रात को हुई है बारिश और सुबह सुबह भी थोड़ी देर पहले बारिश हो रही थी, जिससे मौसम में चार चांद लगे हुए हैं और काफ़ी सुहावना मौसम बना हुआ है। मैं एक बार आपको नज़ारे दिखाता हूँ सुबह सुबह के नज़ारे देख लीजिए और बताइए कैसा लगा मौसम। फ्रेंड देख रहे हैं आज का मौसम, कभी भी बारिश हो सकती है। देखिए इस तरफ को क्या विकट मौसम हो रखा है, पूरा कोहरा आने लगा है, नीचे घाटियों पर उतरने लगा है। तो फ्रेंड देखा मौसम किस प्रकार मौसम हुआ है, क्योंकि कल रात हुई है बारिश और सुबह तक भी बारिश ही चल रही थी, जिस कारण अभी मौसम काफ़ी सुहावना देखने को मिल रहा है। बारिश भी अभी अभी बंद हो रही है थोड़ी देर पहले। तो फ्रेंड इसी खूबसूरत सुबह के साथ ही अपने ब्लॉग की शुरुआत कर लेते हैं और देखते हैं आज दिन भर क्या क्या हो सकता है। फिलहाल तो मैं घर से आ गया हूँ, कसैला मार्केट की तरफ जा रहा हूँ और उसके बाद देखते हैं कहाँ जाया जाता है आज। फिलहाल दोस्तों मैं रोड एरिया पर पहुँच चुका हूँ, जहाँ से हमारी रोड शुरू होती है और यहाँ से भी ना सामने का नज़ारा काफ़ी खूबसूरत आ रहा है आज। बारिशों के बाद तो मुक्तेश्वर में मौसम मौसम हो गया है। तो फ्रेंड फाइनली कसैले मार्केट से निकलने के बाद आज बहुत दिनों के बाद अमित भाई के साथ चखोटा साइड पे आ रहा हूँ। यहाँ पे तो आ गया हूँ, थोड़ा बहुत आपके साथ काम भी शेयर करता हूँ, यहाँ पे कैसा काम हो रहा है, क्या काम हो रहा है। तो नज़ारे तो सुबह सुबह ऐसे आ रहे हैं चखोटा साइड से, बहुत समय बाद मैं भी आ रहा हूँ यहाँ पे। तो यहाँ पे कार्य चला हुआ है हम लोगों का। ऊपर जो वॉल देख रहे हैं इसके राइट में एक कोना रह गया था दीवार का, जिसका निर्माण हो रहा है। और साथ में जो हमारी रोड से चल रही थी डेवलपमेंट का कार्य हो रहा था, यहाँ पे भी कार्य फिर से शुरू हो चुका है। अब जाके यहाँ पे चिनाई हो रही है। तो यहाँ पर हो रही है चिनाई और रोड से ऊपर ये वाली वॉल जो पहले कंप्लीट हो गई थी, इसके बगल में एक स्टेप और रह गया था वॉल का, तो इसकी चिनाई हो रही है, ये भी कंप्लीट होने वाली है। मौसम की बात करूँ फ्रेंड, मौसम काफ़ी लाजवाब हो रहा है, काफ़ी खूबसूरत सीन्स आ रहे हैं यहाँ से भी। अब जाके ना फ्रेंड धीरे धीरे हमारा जो डेवलपमेंट डेवलप करना था हम लोगों को, लैंड डेवलप करनी थी, वो कंप्लीट हो रहा है। ऊपर साइड में भी कंप्लीट होगी, लास्ट दीवार जो मैं आपको दिखा रहा था ये फिनिश हो जाती है। उसके बाद फिर कॉलम वॉलम खुदेंगे, फिर चिनाई कॉलम भरे जाएंगे, फिर चिनाई होगी। और नीचे वाली साइड में तो पहले ही डेवलप हो गया था, तो उस पर अब चिनाई शुरू हो रही है।
तो फ्रेंड्स, साइट्स का काम तो आप लोग देख लिया और समझ गए होंगे किस प्रकार यहाँ पे काम हो रहा है। और काम के रिलेटिव आपकी जो भी क्वेरी हैं, आपको काम करवाना है, काम से कुछ भी आपको पहाड़ों में कार्य कैसे होता है उस संबंधित कुछ भी आपको जानकारी चाहिए तो आप हमें कॉल कर सकते हैं। हमारा जो नंबर है वो आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। और एक चीज़ और आपके साथ शेयर करता हूँ, शायद आपका भी कुछ काम बन जाए। दोस्तों ये हैं फ्लैट्स, विस्परिंग वैली सामने बोर्ड लगा हुआ है। विस्परिंग वैली प्रोजेक्ट के तहत ये फ्लैट हैं, टू बी एच के के फ्लैट हैं। चखुटा के पास में पड़ते हैं ये, चखुटा में ही आता है जहाँ पर हमारी साइट चल रही है यहाँ पे बगल में। तो इसी के बगल में ये ये फ्लैट्स हैं। तो इस पर एक काम ये है, यहाँ पे एक टू बी एच के फ्लैट किसी ने ले रखा है और उस पर थोड़ा बहुत कार्य चल रहा है, तो वो आपके साथ शेयर करता हूँ। तेरह सौ स्क्वायर फीट में इसमें टू बी एच के फ्लैट्स हैं। तो मैं चलता हूँ ऊपर और आपको दिखाता हूँ और समझाता हूँ क्या काम यहाँ पर हो रहा है। तो ये है एंट्री गेट इनका। तो चलते हैं अंदर की तरफ। मस्त सीढ़ियाँ बना रखी हैं, देखिए पत्थरों पत्थरों से खूबसूरत लुक आ रहा है, खूबसूरत डिजाइन आ रही है, बढ़िया लग रहा है। तो चलता हूँ ऊपर ही। और जो यहाँ पे केयर टेकर रहते हैं ना, उनने आसपास मस्त फूल लगा रखे हैं, काफ़ी खूबसूरत लग रहे हैं। तो मेरे पीछे फ्लैट देख रहे हैं, तो इन्हीं फ्लैट पे एक फ्लैट हम लोगों ने यहाँ पे सेल किया हुआ है। दो फ्लैट इस पे सेल हो चुके हैं टू बी एच के के, दो फ्लैट और रह गए हैं। फ्लैट साइज जो है तेरह सौ स्क्वायर फीट में बना हुआ है, जिसमें दो बेडरूम, एक हॉल, साथ में अटैच उसी पे एक किचन और हर रूम पे अटैच बाथरूम वगैरह। तो फ्लैट में ये कुछ मिलता है आपको, दो रूमों के साथ एक डाइनिंग हॉल। और फ्लैट काफ़ी मस्त है, चौखटा के पास में है। तो चलते हैं ऊपर। और यहाँ से भी ऊपर जाने के लिए मस्त सीढ़ियाँ बना रखी हैं पत्थर से। अब तो पत्थर ऐसा मिलता ही कहाँ है, बहुत पहले ही इसका निर्माण हुआ है जिसमें आसानी से पत्थर मिल जाता था। आज के टाइम में तो काफ़ी मुश्किल है। तो फ्रेंड पहुंच गया हूं मैं फ्लैट पे, जो फ्लैट ले रखा है जिस पर रिनोवेशन का काम चल रहा है। अभी इसकी बालकनी पे खड़ा हूं, तो अंदर की चल तरफ भी चलूँगा और आपको भी दिखाता हूँ कैसा दिखता है अंदर से दिखने में फ्लैट। तो सबसे पहले अंदर आने में हमें हॉल मिलता है, जो ये हॉल है आपका सोलह बाई सोलह का, और इसके साथ ये बालकनी है जहाँ पर अभी मैं था, और पास में इसके साथ एक ये रूम है और ये आपकी एंट्री है, और पास ही में ये एक छोटा सा किचन एरिया है आपका। तो हॉल साइज़ सोलह बाई सोलह की है और जो बेडरूम साइज़ है दोनों बारह बाई चौदह। पहला बेडरूम ये है आपका बारह बाई चौदह का। ऐसे ही दो बेडरूम है इस फ्लैट पे बारह बाई चौदह के, और साथ में इसके बाथरूम है।
तो इसके अंदर काम चल रहा है, जैसे अलमीरा थोड़ा ठीक कर रहे हैं हम लोग। और यहाँ से ये नीचे वाली बालकनी, नीचे वाला जो फ्लैट है उसका एरिया दिख रहा है और विंडो से देखिए व्यू कितना मस्त आ रहा है। तो एक रूम तो ये है दोस्तों और एक रूम और है इसमें जो अभी आपके साथ दिखाऊंगा। और अमित भाई ने भी यहाँ पे बहुत काम करा रखा है। बाथरूम ये है आपका, इस प्रकार सब, इस प्रकार से बाथरूम है, मिरर भी लगा रखा है, सीट वगैरह सब, टाइल वाइल सब कुछ लगा रखा है। तो इस बाथरूम से निकलने के बाद मैं आपको लिए चलता हूँ दूसरे रूम पे। तो फिर से आ गया हूँ मैं हॉल पे, हॉल एरिया पे। किचन तो मैंने आपको दिखाई ही दिया है, किचन साइड। और यहाँ से एग्जिट है आपका, एंट्री है। और एक रूम ये है, तो इस पे भी देखिए पेंट वेंट चल रहा है अभी। तो ये भी आपका बारह बाई चौदह रूम साइज है और साथ में थोड़ी सी जगह आपके कपड़े शूज वूज रखने के लिए, और उसके राइट में आपका बाथरूम। तो यहाँ पे कपड़े वपड़े रख सकते हैं आप। यह एरिया आ गया आपका बाथरूम का। तो यहाँ भी पूरा फर्निश्ड है, टाइल वगैरह, टाइल वर्क वगैरह सारा कुछ कर रखा है। दीवारों पे tile, mirror, toilet seat, wash basin सब कुछ यहाँ पर लगवा रखा है। और यहाँ से भी एंट्री आती है आपकी बालकनी में, यानी कि आप बालकनी में इस रूम से भी जा सकते हैं डायरेक्ट। तो मैं भी चलता हूँ बालकनी पे। और बालकनी में आने के बाद दोस्तों यहाँ से व्यू देखिए, ये नीचे वाला एरिया दूसरे फ्लैट का है। तो व्यू देखिए, काफ़ी खूबसूरत व्यू यहाँ से देखने को मिल रहा है, काफ़ी खूबसूरत हरियाली देखने को मिल रही है आसपास की। तो अब चलूँगा मैं सीधे रोड पे नीचे। तो फ्लैट तो आपने देख ही लिया है कैसा फ्लैट है, और कुछ क्वेरी है तो आप कॉल सकते हैं। ये नीचे वाली बालकनी है, नीचे फ्लैट। तो फ्रेंड कैसा लगा कार्य आप हमें कमेंट में बताइएगा। और इन फ्लैटों से ले रिलेटिव या फिर आपको हमारे काम से रिलेटिव कोई क्वेरी है क्या आप हमसे संपर्क करना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन में नंबर है, आप जो और जो भी आपकी क्वेरी है, चाहे आप दो फ्लैट इस पे रह गए हैं टू बी एच के, अगर वो आप लेना चाहते हैं, वो परचेज़ करना चाहते हैं, जो भी आपकी क्वेरी है, जो भी आपके सवाल हैं, आप उनसे पूछ सकते हैं। डिस्क्रिप्शन में आपको नंबर मिल जाएगा। तो इसके एक पार्किंग भी है नीचे जो और सबके लिए कॉमन है पार्किंग, तो वो भी आपको दिखाता हूँ। मैं आ चुका हूँ रोड पे और ये है वो पार्किंग जो सबके लिए ऊपर जितने भी फ्लैट्स हैं उनके लिए कॉमन पार्किंग है। अब लोग क्या करते हैं, लोग तो रेगुलर रहता कोई नहीं है, लोग दो महीने चार महीने जब भी आते हैं लोग यहीं पर अपनी गाड़ी पार्क करते हैं और फिर ऊपर फ्लैट पे चले जाते हैं। तो काफ़ी वेल डेवलप एरिया है, अच्छी जगह पे है और काफ़ी रीजनेबल प्राइस में ये फ्लैट्स आपको मिल जाएंगे। अगर आप इंटरेस्टेड हैं तो आप संपर्क कर सकते हैं। बाकी यहाँ से केवल 500 मीटर या 700 मीटर के आसपास में Kasiyalekh मार्केट है और आसपास का एरिया भी वेल डेवलप एरिया है। आपको यहाँ पे बहुत सारे कॉटेजेस मिल जाएंगे और गांव की बसावट तो यहाँ पे है ही, पास में होम स्टे वगैरह हैं और पास ही में हमारी साइड भी चल रही है कंस्ट्रक्शन की। तो अच्छा एरिया है चौखुटा का। इससे आगे फिर आता है परबड़ा गांव, सामने का एरिया है परबड़ा गांव का, तो नाम आपने सुना ही होगा। नज़दीक है मार्केट के, मार्केट के पास में है।
और नीचे भी मस्त खेती कर रखी है, गोभी लगा रखी है। ये है पत्ता गोभी फ्रेंड, जिसको आजकल ही लगाया जाता है और अक्टूबर नवंबर के समय में यह रेडी हो जाती है। फ्रेंड फाइनली मैं पहुंच चुका हूं कसयालेख मार्केट में और कसयालेख मार्केट में ज़बरदस्त भीड़ लगी हुई है क्योंकि कांवड़ से यहाँ पे कांवड़िया आए हुए हैं और सामने भोलेनाथ मंदिर पे जल चढ़ाने के लिए रुके हुए हैं, तो काफ़ी भीड़ है। मैं भी चलता हूँ उधर को और आपको दिखाता हूँ, कांवड़ियों के दर्शन आपको कराता हूँ। और इस तरफ से तो पूरा बारिश का माहौल बन गया है, मुक्तेश्वर घाटी है सामने की तरफ में, तो यहाँ से बारिश का माहौल बन रहा है। तो फ्रेंड अभी समय हो रहा है दोपहर के ढाई बजे, यानी कि तीन बजने ही वाले हैं। ये देखिए, और मैं भी कसयालेख मार्केट में हूँ क्योंकि बाहर हो रही है बहुत तेज़ बारिश। फ्रेंड फाइनली बारिश बंद हो चुकी है और अभी जो कसयालेख मार्केट में माहौल देखने को मिल रहा है, स्कूली बच्चों को तो हो चुकी है छुट्टी।
तो फ्रेंड फाइनली पहाड़ों पे आज की भी दिन की शाम होने जा रही है और धीरे धीरे देखिए सनसेट तो हो ही चुका है और धीरे धीरे घाटियों पे कोहरा आने लगा है। बारिश भी हो सकती है शाम को, लेकिन नज़ारे काफ़ी औसम आ रहे हैं देखिए। तो इसी खूबसूरत होते हुए शाम के साथ ही आपसे लेते हैं ब्लॉग में विदा। आपसे मिलेंगे कल नए ब्लॉग में। आज का ब्लॉग कैसा लगा कमेंट में बताइएगा। तब तक के लिए जय हिंद, बाय बाय, ख्याल रखिएगा।